हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे थिन फिल्म इंटरफेरेंस। आप लोगों ने डे टू डे लाइफ में ये ऑब्जर्व किया होगा कि कभी-कभी आपने देखा होगा कि रेनी सीजन में कहीं पर पानी अगर भर जाता है और उसके ऊपर ऑयल की एक थिन लेयर होती है तो वो लेयर हमें डिफरेंट डायरेक्शन से देखने पे कलर्ड दिखाई देती है। आप लोगों ने ऐसा भी ऑब्जर्व किया होगा कि सोप बबल को अगर आप डिफरेंट डायरेक्शन से देखें घुमाकर तो उसमें भी डिफरेंट कलर्स दिखाई देते हैं। ये फिनोमेना जो होता है this is called thin film interference, और उसी की थ्योरी को आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। जनरली जो आप लोग ऑयल की फिल्म या फिर सोप बबल की फिल्म देखते हैं वो हर तरफ से यूनिफॉर्म नहीं होती है। हम जो आज डिस्कस करने जा रहे हैं वो एक ऐसी थिन फिल्म इंटरफेरेंस को डिस्कस करने जा रहे हैं जिसमें फिल्म की थिकनेस हर जगह पर यूनिफॉर्म है। नॉन यूनिफॉर्म थिकनेस पर क्या होगा वो अगले लेक्चर्स में देखेंगे। So let's discuss thin film interference. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक थिन फिल्म ली है जिसकी थिकनेस टी है। एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर ये है कि थिकनेस स्मॉल तो होनी चाहिए, थिन होनी चाहिए, लेकिन किस ऑर्डर की होनी चाहिए तो वो भी आपको समझना चाहिए कि इसकी जो थिकनेस है that should be of the order of micrometer. That means ten की पावर माइनस सिक्स मीटर के ऑर्डर की थिकनेस की हम बात कर रहे हैं। Even if you consider this thickness of centimetre order तो भी ये ज़्यादा थिक हो जाएगी और हमें उतनी थिकनेस नहीं चाहिए। इतनी थिकनेस होने से क्या इम्पैक्ट पड़ता है, क्या इफेक्ट पड़ता है, ये मैं आगे के लेक्चर्स में डिस्कस करूंगा। अभी के लिए आप ये समझ लीजिए कि जो मैं थिन फिल्म लेने जा रहा हूँ उसकी थिकनेस माइक्रॉन के ऑर्डर की होनी चाहिए। This kind of order of thin film we are going to discuss. Okay, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने जहाँ से लाइट इंसिडेंट हो रही है, इस पर ये लाइट जो इंसिडेंट हो रही है ये एयर से इंसिडेंट हो रही है, ऐसा हमने मान लिया है। इसकी थिकनेस म्यू है थिन फिल्म की, और नीचे कोई और मीडियम है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लीजिए म्यू वन मान लिया। जैसे अभी मैंने बोला वाटर के ऊपर ऑयल की लेयर आ गई, तो ऊपर एयर हो गई, बीच में ऑयल हो गया और नीचे वाटर हो गया। तो air, oil, air, oil and water, ये तीन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की हम बात कर रहे हैं, ऐसी सिचुएशन देख रहे हैं। तो देखिए होगा क्या, इसमें जब कोई लाइट इंसिडेंट होगी तो फर्स्ट सरफेस पर मान लीजिए पॉइंट पी वन से वो रिफ्लेक्ट हो जाती है। If angle of incidence is I, then angle of reflection will also be I. तो एक रे वन रिफ्लेक्ट होकर आगे जाना स्टार्ट कर देती है सेम मीडियम में, एयर में। अब यहाँ पर जो लाइट रिफ्रैक्ट होती है, ये रिफ्रैक्ट होने के बाद इसके सेकंड सरफेस से पार्शियल रिफ्लेक्शन होता है और पार्शियल जो है वो रिफ्लेक्शन हो जाता है। पार्शियल रिफ्लेक्शन होने के बाद जो पहुँच गई वो तो ये किसमें पहुँच गई, वाटर में पहुँच गई जैसे हम देख रहे हैं। और जो पार्शियली रिफ्लेक्ट होकर आई ये फिर फर्स्ट सरफेस पर आकर देन दोबारा रिफ्लेक्ट होकर फिर एयर में आ जाती है। तो यहाँ पर अगर हम रिफ्लेक्शन की बात करें, और ये प्रोसेस कंटिन्यूसली आगे भी चलता रहेगा, आप देख सकते हैं फिर ये यहाँ पर रिफ्लेक्ट होगी, फिर कुछ पार्ट रिफ्लेक्ट होके इस तरीके से प्रोसेस चलता रहेगा। लेकिन हम जो रिफ्लेक्शन कंसीडर करते हैं उसके लिए केवल फर्स्ट रिफ्लेक्शन और सेकंड रिफ्लेक्शन दो रेज लेकर इंटरफेरेंस को ऑब्जर्व करते हैं। उसका रीज़न ये है कि बाद वाली रेज के लिए इंटेंसिटी बहुत ही कम हो जाती है, उसका कोई खास इम्पैक्ट नहीं आता है। फर्स्ट और सेकंड की इंटेंसिटी सफिशिएंटली लार्ज होती है। तो आप देखिए फर्स्ट रे तो सीधे सीधे यहाँ पर आई, सेकंड रे कैसे चली, वो पहले सेकंड मीडियम में आई, फिर रिफ्लेक्ट हुई, फिर रिफ्लेक्ट हुई और फिर वो एयर में आई। तो अगर मैं फर्स्ट को और सेकंड को कंसीडर करूं, और ये मैंने, आप एक तरह से समझ सकते हैं कि मैंने जो कॉन्वेक्स लेंस बनाया है ये आई का कॉन्वेक्स लेंस मान लीजिए। आप लोगों को पता है कि हमारी आई में एक कॉन्वेक्स लेंस होता है और उस कॉन्वेक्स लेंस से रिफ्लेक्ट होने के बाद ये रेटिना पर इंटरफेरेंस हो रहा है। तो हमारी आई में इंटरफेरेंस हम ऑब्जर्व कर रहे हैं। इंटरफेरेंस ऑब्जर्व करने के लिए आपको पता है कि पाथ डिफरेंस पता होना चाहिए, और path difference optical path difference होता है। ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस क्या होता है, ज्योमेट्रिकल पाथ डिफरेंस को अगर हम म्यू से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस आ जाता है। ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो अब इस क्वेश्चन में, इस सिचुएशन में हम क्या कैलकुलेट करने वाले हैं, find condition of maxima and minima for reflected light. Reflected light लेकर चल रहे हैं, आप ध्यान रखिए ऐसे ही ट्रांसमिशन में भी होगा, ट्रांसमिटेड लाइट में भी इंटरफेरेंस होगा, लेकिन हम बात अभी किसकी कर रहे हैं, रिफ्लेक्टेड लाइट में इंटरफेरेंस के लिए कंडीशन कैलकुलेट करना चाहते हैं। तो find condition of maxima and minima for reflected light. तो इसके लिए हमें ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस की जरूरत पड़ेगी। So let's start discussing it. Optical path difference कितना होगा, तो ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस मैंने यहाँ पर लिखा है, आप चलेंगे पहले तो आप देखिए यहाँ तक वन ने डिस्टेंस ट्रेवल किया इतना, और टू ने एयर में इतना डिस्टेंस ट्रेवल किया। अगर मैं परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देता हूँ तो ये दोनों डिस्टेंसेस तो बराबर हैं। तो एयर में वन ने ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल किया है और एयर में वन ने कितना डिस्टेंस ज़्यादा ट्रेवल किया है, पी वन पी फोर के बराबर डिस्टेंस ज़्यादा ट्रेवल किया है। ये P one P four is distance travel by one in air, तो वो अगर हम देखेंगे तो P one P four distance आ गया। टू ने टोटल कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है अगर वो आप देखें तो टू ने पहले P one P three travel किया, फिर P three P two travel किया, और ये P three P, P one P three और पी थ्री पी टू दोनों किस में ट्रेवल किए हैं, म्यू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में ट्रेवल किए हैं।
तो यहाँ पर अगर आप टोटल ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस निकालेंगे तो टू ने जितना टोटल पाथ ट्रेवल किया उसमें से वन ने जितना पाथ ट्रेवल किया इसको माइनस कर देते हैं, तो ये दोनों तो इक्वल हैं ही। हम basically P one P three, P three P two और पी वन पी फोर का डिफरेंस कंसीडर करेंगे क्योंकि इसके आगे दोनों ने इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल किया है, और ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस लिखने के लिए म्यू से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया, mu into P one P three plus P three P two minus P one P four. आप देख सकते हैं कि पी वन पी थ्री की वैल्यू कितनी होगी, अगर ये वैल्यू टी है तो इस वाले ट्रायंगल में बेसिकली हमें परपेंडिकुलर गिवन है और हाइपोटेनस निकालना है, तो हाइपोटेनस सेक हो जाएगा। तो यहाँ पर T two T sec R, P one P three is also T sec R and P three P two is also T sec R. तो mu into two T sec R minus P one P two into sine I. अगर आप ये वाला डिस्टेंस निकालना चाहेंगे तो this is P one P two and if this angle is I, this angle will also be equal to I. तो P one P two hypotenuse हो जाता है और हमें क्या कैलकुलेट करना है, परपेंडिकुलर कैलकुलेट करना है इसके अकॉर्डिंग, तो परपेंडिकुलर साइन हो जाएगा P one P two sine I. Now P one P two अगर आप कैलकुलेट करना चाहेंगे ज्योमेट्री से, पूरी ज्योमेट्री है इसमें, तो बेसिकली ये वाला डिस्टेंस अगर आप देखेंगे तो ये डिस्टेंस कितना है, अगर आप इस वाले ट्रायंगल से देखेंगे तो इस वाले ट्रायंगल में ये एंगल are है, ये थिकनेस टी है, तो ये आपके पास टी टेन आर हो जाएगा, टी टेन आर। और अगर ये टी टेन आर, आर है तो पूरा पी वन पी टू कितना हो जाएगा, टू टी टेन आर हो जाएगा। तो वही मैंने यहाँ पर लिखा है two T tan R into sine I. This is pure geometry which you can understand. इसको ज़रा सॉल्व करते हैं तो ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस आपके पास कितना आ गया, टू टी कॉमन ले लिया मैंने, mu sec R minus tan R into sine I. Now because यहाँ पर रिफ्लेक्शन हो रहा है, then we can apply Snell's law. According to Snell's law, mu one sine I will be equal to mu two into sine R. Mu one air में है, so one into sine I equal to mu into sine R. From this we can put the value of sine R in this expression because tan R is sine R by cos R. तो साइन are की जगह पर हम यहाँ पर sine I by mu put कर देंगे। तो देखिए ज़रा क्या हमारे पास आता है ज्योमेट्री से। Using equation one we get two T common लिया मैंने, म्यू बाई कॉस आर हो गया, माइनस टेन आर को लिखा sine R by cos R into mu sine R. Sine I को हमने क्या लिख दिया, म्यू साइन आर यहाँ पर लिख दिया है। आप देख सकते हैं इसमें two mu T by cos R common आ जाता है और one minus sine square R बचेगा। One minus sine square R is cos square R, एक कॉस स्क्वायर आर से नीचे कॉस आर कैंसिल हो जाता है और two mu T cos R आ जाता है। तो आप ये ध्यान रखिए कॉस आर का टर्म आएगा और ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस में हमें केवल जो थिन फिल्म है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आएगा, उसके ऊपर क्या है और उसके नीचे क्या है वो म्यू इसमें नहीं आ रहा है। हालाँकि उस म्यू का इंपैक्ट भी कॉस आर पर आएगा, लेकिन फॉर्मूला याद रखने में आपको ध्यान रखना है two mu T into cos R. R is angle of refraction and mu is refractive index of thin film. Okay, now इसके बाद अगर हम देखें तो मैक्सिमा मिनिमा की कंडीशन क्या होती है, optical path difference equal to N lambda और एन माइनस हाफ लैम्डा। लेकिन यहाँ पर इसमें भी थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन है। कॉम्प्लिकेशन इसलिए है because आपको पता है कि डेंसर मीडियम से रिफ्लेक्शन पर पाई का फेज चेंज आ जाता है। तो पाई का फेज चेंज आने से कंडीशन कैसे चेंज हो जाएगी उसको थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, जो आपको प्रॉब्लम सॉल्व करने में हेल्प करेगा। देखिए, जनरली 99% केसेस में लाइट जो इंसिडेंट होगी वो नॉर्मली इंसिडेंट होगी। तो मैं नॉर्मली इंसिडेंट लाइट का केस लेकर ही आपको कंडीशंस बता देता हूँ। अगर नॉर्मली इंसिडेंट नहीं भी होगी तो भी ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस तो आपको पता ही है, आप सॉल्व कर पाएंगे। अगर मैं नॉर्मल इंसिडेंस ले रहा हूँ और यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन ले लिया है फर्स्ट मीडियम का, सेकंड थर्ड मीडियम का म्यू थ्री ले लिया है और थिन फिल्म का म्यू पहले की तरह लिया है। तो फर्स्ट सरफेस पर रिफ्लेक्शन होगा और सेकंड सरफेस पर रिफ्लेक्शन होगा। इस केस में हमारे पास एंगल ऑफ इंसिडेंस आई की वैल्यू ज़ीरो हो गई है और आपको पता है कि अगर आई की वैल्यू ज़ीरो है तो आर भी ज़ीरो होगा स्नेल्स लॉ से। लाइट नॉर्मली ही अंदर चली जाएगी थिन फिल्म की और वैसे ही रिफ्लेक्ट बैक होगी। तो ऐसे केस में optical path difference two mu T cos R की जगह, कॉस आर की जगह वन आ जाएगा और ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस आपका टू म्यू टी आ जाएगा। अब आप ज़रा ध्यान से देखिए कि अगर ये तो हमारे पास ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस आ गया, इसको कब एन लैम्डा लिखेंगे और कब एन माइनस हाफ लैम्डा लिखेंगे, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। इस एनालिसिस को समझने की कोशिश करें। अगर पाथ डिफरेंस किसी, अगर हमने यहाँ पर दो कंडीशन ली है, देखिए we know that when light is reflected from denser medium a phase change of pi occurs. Pi का फेज चेंज का मतलब लैम्डा बाई टू का पाथ डिफरेंस होता है। तो जब भी एक जगह पाई का फेज चेंज होगा तो वहां पर लैम्डा बाई टू का एडिशनल पाथ डिफरेंस आ जाएगा, ऐसा आप समझ सकते हैं। तो हमने यहाँ तीन कंडीशंस ली हैं। If phase change of pi occurs at both surfaces, यहाँ पर भी मान लीजिए फेज चेंज ऑफ पाई हो गया और यहाँ पर भी फेज चेंज ऑफ पाई हो गया। तो बेसिकली अगर दोनों जगह फेज चेंज ऑफ पाई हो गया तो इसका मतलब ये हो गया कि ये दोनों पाई के फेज चेंज कैंसिल हो गए और मैक्सिमा मिनिमा की कंडीशन वही रहेगी जो हम ऑलरेडी लिया करते थे, यानी एन लैम्डा पर मैक्सिमा और एन माइनस हाफ लैम्डा पर मिनिमा। और ऐसा कब होगा पाई का फेज चेंज? अगर mu greater than mu one होगा तो यहाँ पाई का फेज चेंज आएगा, और अगर mu three greater than mu होगा तो यहाँ पाई का फेज चेंज आएगा। डेंसर मीडियम से रिफ्लेक्शन का मतलब है कि जिस मीडियम में जा रहा होता वो मीडियम डेंसर होना चाहिए। तो अगर mu greater than mu one है और mu three greater than mu है तो दोनों जगह पाई का फेज चेंज आएगा, और दोनों जगह पाई का फेज चेंज आने से हमारी कंडीशन में कोई फर्क नहीं आएगा क्योंकि कैंसिल हो जाएंगे, और two mu T equal to n lambda for maxima और two mu T equal to n minus half lambda for minima, condition वही रह जाएगी। दूसरी कंडीशन इसमें यह आती है कि अगर phase change of pi occurs only at one surface, first surface पर हो या सेकंड सरफेस, किसी एक ही जगह पाई का फेज चेंज हो, तो ऐसे केस में लैम्डा बाई टू का एडिशनल पाथ डिफरेंस आने की वजह से मैक्सिमा मिनिमा की कंडीशंस इंटरचेंज हो जाएंगी। यानी two mu T equal to n lambda अब मिनिमा के लिए यूज़ करेंगे और two mu T equal to n minus half lambda अब मैक्सिमा के लिए यूज़ करेंगे। एक कंडीशन ये भी हो सकती है कि किसी भी सरफेस पर फेज चेंज ना हो, ना फर्स्ट सरफेस पर ना सेकंड सरफेस पर, तो उसमें तो हमें चिंता करने की ज़रूरत है ही नहीं, वो तो two mu T equal to n lambda जो कंडीशन हम ऑलरेडी निकालते थे वो मैक्सिमा के लिए, और two mu T equal to n minus half lambda for minima already हो जाएगी, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा।
तो हमारे लिए चेंज कब होगा? चेंज तभी होगा बस जब किसी केवल एक सरफेस पर पाई का फेज चेंज आएगा तो मैक्सिमा मिनिमा की कंडीशंस इंटरचेंज हो जाएँगी, वरना कोई कंडीशन में चेंज नहीं आएगा। ठीक है, एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है इसमें प्रॉब्लम्स में हमने जितना भी ये एनालिसिस किया है उसमें remember that we have discussed the condition of interference in reflected light. कभी-कभी वो कंडीशन ट्रांसमिटेड लाइट पर दे देता है, तो ट्रांसमिटेड लाइट और रिफ्लेक्टेड लाइट की इंटेंसिटी मिलाकर कांस्टेंट रहनी है। तो कभी भी ध्यान रखिए ट्रांसमिटेड लाइट में अगर मिनिमा होगी तो रिफ्लेक्टेड में मैक्सिमा होगी, और ट्रांसमिटेड में अगर मैक्सिमा होगी तो रिफ्लेक्टेड में मिनिमा बनेगी। तो आपको हमेशा रिफ्लेक्टेड पर ही कंडीशन लगानी है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। Even if condition on transmitted light is given we will change it for reflected light. If transmitted intensity is maximum, अगर उसने दी है कि ट्रांसमिटेड इंटेंसिटी मैक्सिमम है उसकी कंडीशन बताओ। ट्रांसमिटेड इंटेंसिटी मैक्सिमम का मतलब है कि कोई पर्टिकुलर वेवलेंथ की लाइट जो है वो ट्रांसमिट हो जाती है। अगर ऐसे बोलेगा वो कि this light is get transmitted, इसका मतलब ट्रांसमिशन में मैक्सिमा बन रही है, और ट्रांसमिशन में मैक्सिमा बनने का मतलब होगा कि रिफ्लेक्टेड में मिनिमा बन रही है। So condition of minima is in reflected light as discussed in point 1, 2 and 3। अभी हमने 3 पॉइंट डिस्कस किए थे, उसके अकॉर्डिंग आप रिफ्लेक्टेड में किसकी कंडीशन लगा दीजिए, मिनिमा की कंडीशन लगा दीजिए। और अगर ट्रांसमिटेड इंटेंसिटी मिनिमम दी हुई है, ट्रांसमिटेड इंटेंसिटी मिनिमम दी हुई है, उसको ऐसे बोलेगा कि दिस पर्टिकुलर कलर या this particular wavelength is not transmitted. Not transmitted का मतलब उसमें मिनिमा हो रही है, इसका मतलब उसमें आपका किसकी कंडीशन हो रही है, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। तो वैसे केस में apply condition of maxima in reflected light as we have discussed in 1, 2 and 3। I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। बेसिकली ये ध्यान रखना है कि टू म्यू टी जो है वो नॉर्मल के लिए पाथ डिफरेंस होगा, और बाकी कंडीशंस का ध्यान रखते हुए जैसे बताया है प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। आने वाले एक दो लेक्चर्स में इन पे बेस्ड एक दो प्रॉब्लम्स मैं सॉल्व करवा दूँगा, सो that कि आपको क्लियर हो जाएगा कैसे ये कॉन्सेप्ट प्रॉब्लम्स में अप्लाई किया जाता है। तब तक आप इसके नोट्स बनाइए और इसको ढंग से समझने की कोशिश कीजिए। Okay, enjoy your day.